नमस्कार दोस्तों मैं आपका अपना हिमान शूठाक और आप देख रहें आपका अपना चैनल यूटी नियूज नेटवर्क दोस्तों जैसा की आप सभी जानते हैं कि उत्तरा खंड में दस्वी और बारवी बोर्ड के जो नतीजे हैं वो घोशित हो चुके हैं अब दस्वी कि आखिर हम अपने बच्चों के उज्वल और बहतरीन भविश्य के लिए बच्चों को आगे क्या पढ़ाएं कौन सा कोर्स कराएं कौन सा डिप्लोमा डिग्री या किस कोर्स में एड्मिशन दिलाएं और सबसे बड़ी चुनोती एड्मिशन तो दिलाना ही है लेकिन एड्मिशन कहां दिलाएं कौन से कॉलेज में दिलाएं जहां से हमें हमारे बच्चे के उज्वल भविश्य की गारंटी भी सत प्रतिशत मिल रही हो लेकिन ऐसे में चिंता इस बात की भी है कि ऐसा तो कोई कॉलेज मिली नहीं रहा जो शत प्रतिशत करियर की गैरंटी दे रहा हो उज्वल भविश्य की गैरंटी दे रहा हो वैसे इस वक्त मैं मौझूद हूँ हमारे काश्वीपुर के ग्यानार्थी मीडिया कॉलेज में ग्यानार्थी मीडिया कॉलेज के अकैडमिक डिरेक्टर और कॉमर्स डिपार्टमेंट के एक पुरोधा कहे जाने वाले मनोज मिश्रा इसवक्त मेरे साथ मौझूद हैं आईए इन से बात चीत करेंगे और जानेंगे कि जो ट्वल्थ इन सभी बच्चों को बहुत बात बधाई वह मृम शुपकामना हैं देखिए हिमाच्चु जी कोई भी बच्चा जो की कच्छा बार्वी में जब पास होता है तो उसके पीछे कुछ उसकी चिंताओं चुपी होती हैं सबसे पहली चिंता होती है कि उसे क्या करना है तो ग्या इसके साहत मास और यही है कि इन कोर्स को करने के बाद आपकी सबसे बड़ी चिंटा यानिकि आपका सुरक्षित भविस जानी कि आपकी नौकरी वो आपके लिए हमेशा के लिए fix हो जाती है आपको नौकरी के चिंता नहीं होती दूसरी बात यह है कि फी स्ट्रक्चर ग्यानारती मीडिया कॉलेज में जो हमारा फी स्ट्रक्चर है वो minimum फी स्ट्रक्चर है जो आस पास के जितने भी कॉलेजिस हैं उनके आप compare करेंगे तो उनसे हमारी फीस बहुत काम है और दूसरी बात यह है कि ग्यानारती मीडिया कॉलेज एक इस तरह का involvement प्रोवाइड करता है अपने बच्चों को जहां पर बच्चा अपने कर्यार को shape कर सके यह जितने भी कोर्स हैं यह सब skill based कोर्स हैं और इन skill based courses की वज़े से बच्चा अपना career shape कर सकता है आप academics में कितना भी अच्छा आपके पास result हो लेकिंग जब तक आपके पास skill नहीं है तब तक आप कुछ नहीं कर सकते skill बहुत जरूरी है किसी भी बच्चे के भविस्टे के लिए सबसे जरूरी है कि एक particular field में उसके पास एक skill का होना यदि आपके पास हुनर है तो आप हमेशा आगे बढ़ते चले आते हैं मैंने बहुत सारे ऐसे बच्चों को देखा है जिनके पास degrees का भरमार है डिग्री भरी हुई है लेकि उनको जॉब नहीं मिल दी है उसके पीछे कारण सिर्फ यही है कि उनके पास हम बात है त्वेल्थ बोर्ड एग्जाब दी है के result से जुड़ी हुई कर रहे हैं मैं यह मानता हूँ और मैं यह कह सकता हूँ कि जितना confusion एक teenager की life में होता है चाहे वो career से संबंदी हो चाहे वो पढ़ाई से संबंदी हो चाहे वो personal life से संबंदी हो उतना confusion और किसी की life में नहीं होता जब बच्चा 10th pass out करता है तो सबसे बड़ा confusion कि आर्ट्स में जाओं commerce में जाओं या science लूँ क्या करूं क्या ना करूं कुछ लोग ऐसा कह देते हैं कि आर्ट्स वाले तो मतलब बिल्कुल जो गय गुजरे होते हैं वो arts लिया करते हैं कि बहुत सारी बाते चलती है फिर भी उस confusion से कैसे भी लड़ाई जगडा करके बच्चा कोई न कोई stream ले लेता है stream लेने के बाद उसको पता चलता है अरे यार मैंने तो गलत stream ले ली मैं बहकावे में आ गया अब बहकावे में तो आ गया अब कुछ नहीं कर सकते हैं आखिरकार उसी stream के साथ उसने 12 भी पास आउट कर दिया अब 12 पास आउट करने के बाद किस तरहा के बच्चों को कौन सी stream चूज़ करनी चाहिए इसके लिए कोई barrier या फिर कोई ऐसी foundation या कुछ ऐसी बात जो आप बता सकें कि हाँ भी आपको इस में इंटरस्ट है तो आपको यह stream लेनी जाए देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि कोई भी stream खराब नहीं होती आप यह नहीं कह सकते कि commerce का scope जाता है और art का कम है और science का बिलकुल नहीं है फब की अपना अपना महत है चाहे वो science का हूँ चाहे commerce का हूँ चाहे art का हूँ यह सबको depend करता है बच्चे की अपनी choice पर अगर बच्चा किसी crash में अगर बच्चा किसी area में जाना चाता है और बाई choice जाना अप चाता है तो मानके चलिए उसी line में उसी stream में वो अपने career में top पर पहुँश सकता है, hike पर पहुश सकता है, उसी career में बहुत ज़ादा उसको jump मिल सकता है, होता क्या है कि यह समाज में बहुत सारे हमारे इससे के लोग होते हैं, जो कई बार बच्चों को भ्रमिद कर देते हैं, तुमने यह subject लिया तो हमारे PCS हैं और जितने भी हमारे सरकारी नौकरियों में जो सिवाए दे रहे हैं उन्हें बहुत सारी बच्चे बहुत बड़ी तादात आर्ट साइट के बच्चों की होती तो यह कहना गलत है कि साइंस का स्कोप या कॉमर्स का इसकोप या आर्ट साइट का कम या ज़्यादा है इसकोप सबका बराबर है डिपेंड यह करता है बाद सबसे ज़्यादा इंपोर्टन यह है कि आपकी इच्छा क्या है आपकी चॉइस क्या है और आपका लाइफ को लेकर आपका गोल क्या है तो अगर आपका गोल सापसी बात है एनिमेशन डिपार्टमेंट में है तो आप सापसी बात है एनिमेशन ही लेंगे आपका फाइनेंस में आपका गोल है तो आप फाइनेंस ही करेंगे यानि भी कॉम ही करेंगे तो डिपेंड करता है कि आपकी चॉइस क्या है बनना चाहते हैं आप इ पता है दिखाई दे रहा है मेरे खयाल से 60% से जादा बच्चे ऐसे होते हैं जो 12 भी पास आउट कर लेते हैं लेकिन उनको केवल और केवल गोल के रूप में एक ही बात पता होती है कि मुझे बस कैसे भी करके अपना उज्वल भविश्य बनाना है कहां बनाना है क्या बनाना है क्या करना बैतर होगा क्या करना खराब होगा उनको उस बारे में कुछ भी जानकारी नहीं होती तो चिंता उनके लिए है आखिर वो क्या करें काशिपूर में जो ग्यानरती मीडिया कॉलेज है वो एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है उन सबी बच्चों के लिए जो किसी भी financial condition की वज़े से या किसी भी barrier की वज़े से जो नहीं आगे बढ़ पाते हमने एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रुवाइट किया है जहां पर विध्यारती कम फीस में अपना निश्चित भविश सुरक्षित कर सकते हैं आपके पास अगर placement आपको चाहिए तो आपको एक course चाहिए एक ऐसा course चाहिए एक ऐसी professional degree चाहिए जिससे आप आगे भविश में बढ़ सके आप अगर देखें 2014-15 से पहले काशिपूर में एक भी ऐसा college नहीं था जो professional course कराता था वो तो ग्यानारती रूप से अपना भविश से सुरक्षित कर सकते हैं और खाली हमारे पास बच्चा काशिपूर का नहीं आता मैं आपको बता दू हमारे पास बच्चा अबजल गर्ल जस्पूर ठाकुर द्वारा बाश्पूर राम नगर अब तो हल्दवानी और काला धूंगी से भी स्थिकषी बात था हर पैरेंट्स को अपने बच्चे की उलिट्वर से हमारे पास लिमिटे डी सुरस हैं हमारे चाली मीडिया कउलिशेश करें तो उनके इनी सपनों को पूरा उतने भी doubts होंगे वो clear हो चुके होंगे शिक्षा से संबंदित और भविष्य में क्या किया जाए कैसे किया जाए किसे क्या करना चाहिए इस विशे से संबंदित लेकिन फिर भी अगर आपके मन में शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए किसी भी प्रकार के कोई भी संशय बाकी हैं कोई भी सवाल बाकी हैं तो कॉमेंट सेक्षन में आप मुझ से और मनोज सर से सवाल पूछ सकते हैं मैं कोशिश करूँगा कि आपके सवालों का जवाब जरूर दिया जाए धन्यवाद